हेलो फ्रेंड्स, मैं उदय, आप सभी का स्वागत है unacademy के इस प्लेटफॉर्म पर। unacademy के इस टीचिंग ज्ञान प्लेटफॉर्म पर मैं उदय आप सभी का स्वागत करता हूं। फटाफट सभी लोग लाइव आ जाइए, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्लास होने जा रही है गाइस, ठीक है, जल्दी जल्दी जुड़ते जाएं। यस, जितने ही बच्चे जुड़े हैं सभी लोग लाइव आ जाएं। Crack D triple S B, K V S, super TET, N V S, T G T clear कर सकते हैं, पीजीटी का एग्जाम क्लियर कर सकते हैं, एडेड का एग्जाम क्लियर कर सकते हैं। ये सारी चीज़ें इंपॉर्टेंट है। फ्री और प्लस में क्या क्या डिफरेंस है? फ्री में लिमिटेड सिलेबस है, complete syllabus, limited practice test है, limited practice test, limited P D F notes है, अनलिमिटेड पीडीएफ नोट्स। ये चीज़ें आप लोग ध्यान रखिएगा। प्लस के फीचर देख लें, learn from your favourite educator, complete exam preparation कर सकते हैं, रेगुलर डाउट क्लियरिंग सेशंस हैं। ये सुविधाएं आप लोगों को रेगुलर मिलेंगी guys. Good morning, good morning, good morning everybody, good morning. Batch course के बारे में जान लें। फाइनल मैराथन आप ज्वाइन कर सकते हैं रीट के लिए जो चल रहा है। ट्वेल्व सितंबर से बैच चल रहा है, ट्वेंटी फिफ्थ सितंबर तक चलेगा गाइस। तो रेगुलर आप लोग जुड़ते जाएं, बहुत मजा आने वाली है, ठीक है। आगे देखते हैं, the ultimate preparation C TET paper one paper two के लिए आप लोग कर सकते हैं। सरस सर पढ़ा रहे हैं, डिम्पी मैम है, मोनिका मैम है, इंडिया के टॉप लेवल के एजुकेटर्स गाइस पढ़ा रहे हैं, ठीक है। तो सीटेट का बैच आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं, एमपी टेट का बैच ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। आप देख सकते हैं सुपर टेट का बैच ज्वाइन कर सकते हैं। कोई भी आप एग्जाम दे रहे हो, फाइनली आपको सुपर टेट तो गाइस देना ही है। देखिए सुपर टेट का बैच आप ज्वाइन कर सकते हैं। टेस्ट सीरीज, यस, जितने ही बच्चे जुड़े हैं बताना चाहता हूँ, टेस्ट सीरीज ज्वाइन करने के लिए जितने ही बच्चे जुड़े हैं टेस्ट सीरीज ज्वाइन कर सकते हैं। एट्टी परसेंट तक प्राइस ड्रॉप हो गया है with mock test guys, six month twelve month with mock test eighty percent तक प्राइस ड्रॉप है। तो आप सभी लोग जुड़ते जाएं। Good morning everybody, good morning, good morning, good morning. D triple S B, super TET, K V S, N V S, A P S के लिए बैच ज्वाइन कर सकते हैं with mock test guys. Three month, six month, twelve month, twenty four month के लिए आप सभी लोग जुड़ सकते हैं। फटाफट जुड़ते जाइए। कोड याद रखिएगा, उदय टेन हमारा कोड है, इसको डालते ही टेन परसेंट का आपको डिस्काउंट मिल जाएगा। मतलब डिस्काउंटेड फी में भी आपको डिस्काउंट मिल जाएगा अगर आप Uday ten code apply guys करते हैं। सभी बच्चे आ जाएं।
ठीक है, लगभग बच्चों को मैंने शेयर कर दिया है। और आज जो मॉर्निंग वाली क्लास थी वो हुई है, वो किस पे हुई है? वो हुई है हेलो टीचर पर। साढ़े आठ वाली क्लास हुई है बेटा हेलो टीचर पर। ठीक है, मैं देख पा रहा हूँ लगभग बच्चे जुड़ रहे हैं। यस, नमस्कार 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 बच्चे। ओके, स्पेशल क्लास के फीचर्स गाइस क्या क्या हैं देखिए। इंटरैक्टिव सेशंस होते हैं, पोल फॉर लर्नर पोल मिलते हैं, नेवर मिस अ क्लास है ना, लेक्चर नोट्स मिलते हैं, कहीं भी बैठ के आप unacademy क्लास रीच कर सकते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट unacademy क्वालिटी यही है गाइस, सबसे इंपॉर्टेंट कि आप घर बैठे स्टडी कर सकते हैं। ठीक है, यस यस, बहुत ज़्यादा बारिश हो रही है। ठीक है, बग्स बाउंटी में पार्टिसिपेट कर सकते हैं, कोई भी इनअप्रोप्रिएट कंटेंट बताइए और प्राइज आप जीत सकते हैं। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं, टाइम नहीं वेस्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ गया है गाइस, इन कानपुर। हेलो दिलबाग, पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। यस, अच्छे क्वेश्चन मैं लेके आया हूं। और आज सुबह जॉन कीट्स, पीबी शैले की कितने लोगों ने क्लास की? पीबी शैले बेटा कैसा लगा आपको क्लास, बता दीजिएगा हमको। यस यस, पीबी शैले की क्लास आपको मिली है। यस, ओके। अच्छा, उसमें थॉमस शैले हो गया उनके पिता का नाम, उसको टिमोथे शैले कर लीजिएगा, T I M O T H E Y, Timothy Shelley कर लीजिए। गलती से उसमें थॉमस हमने बोल दिया है, लिख भी दिया है शायद, तो वो एक टंग स्लिपर है, वो निकल गया बस ऐसे ही, थॉमस शैले हो गया। उनके पिता का नाम टिमोथे कर लीजिएगा। इतना तो खैर आप लोग अंडरस्टूड हैं ही, इतना तो कर ही लेंगे। मैंने वैसे मेंशन कर दिया है इनबॉक्स में, मैसेज बॉक्स में मैंने बता दिया है। चलिए खैर, तो थॉमस को टिमोथे शैले, टिमोथे शैले कर लीजिएगा, थॉमस शैले लिख दिया गया था गलती से। यस यस, काफी स्टूडेंट उठते जा रहे हैं। In English literature, in English literature, in English literature blank verse was first used by. Very very important question. मतलब ये समझिए, आप अगर एल टी ग्रेड दे रहे हैं, आप अगर जूनियर एडेड का एग्जाम दे रहे हैं, तो उसके लिए काफी इंपॉर्टेंट।
क्या बात है समरीन, क्या बात है। जितने एस नाम वाले होते हैं बड़ा एक्सप्लेन करते हैं, जैसे श्रीपाल, समरीन, ठीक है। In English literature blank verse was first used by, तो देखिए मिल्टन तो काट ही दीजिए आप, राइट, शेक्सपियर को भी काट ही दीजिए, वॉल्ट विटमैन तो हो ही नहीं सकते। A will be the right answer, Earl of Surrey, Henry Howard. Yes, जितने भी बच्चे आंसर दे रहे हैं A will be the right answer. Yes, Henry Howard, इसको ऐसे ही याद रख ले बेटा, ब्लैंक वर्स यार, ठीक है। Earl of Surrey, Henry Howard ने फर्स्ट टाइम इसको यूज किया था। कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, आप लोग बाद में देख लीजिएगा, ठीक है। Yes, A will be the right answer, जितने ही बच्चे आंसर दे रहे हैं। और मॉर्निंग में मैंने ग्रामर की क्लास ली है बेटा, वो Hello Teachers पे ली थी, आप जाके देख सकते हैं। यस, जितने भी बच्चों का रिप्लाई आ रहा है, ठीक है, वेरी गुड। अगला क्वेश्चन देखें। The first English poet to write in terza rima was who used for his complaint to his lady. उन्होंने अपने work complaint to his lady में इसका यूज किया था। फर्स्ट इंग्लिश पोइट कौन थे जिन्होंने टेर्जा रीमा का यूज किया? और बहुत जल्दी आपको ओड की क्लास मिलने वाली है, मेटर की क्लास मिलने वाली है, राइट, नॉवेल की मिलेगी, ट्रेजेडी की मिलेगी, उसमें सब पढ़ाएंगे टेर्जा रीमा वगैरह क्या होता है। बिल्कुल बिल्कुल, वर्ब में और भी टॉपिक करा दीजिए, बिल्कुल कराया जाएगा, don't worry. John Milton, Shelley, Chaucer या एडमंड स्पेंसर। यस, बहुत से बच्चों का बी आंसर आ रहा है। Abhinav, hello Abhinav, Poonam, how are you? और जितने भी बच्चे जुड़ते जा रहे हैं आप सभी लोग लाइक जरूर करें। The first English poet to write in terza rima was dash who used for his complaint to his lady. Yes yes yes, Edmund Spenser is the right answer. D will be the right answer. जितने बच्चों का डी आंसर आ रहा है बिल्कुल सही, एडमंड स्पेंसर। यस, अगला देखें, a group of three lines is called as, three line के ग्रुप को क्या कहा जाता है? A group of three lines is called as triline, trioline या टेरसेट या इनमें से कोई नहीं। और मैंने भी एक दो दिन पहले ही बताया था, एक बार मैं पढ़ा रहा था उसमें चीज मैंने बताई थी। जल्दी आंसर दें।
Yes, a group of three lines is called as triline, triolan या टेरसेट या नन। प्रिया का आंसर आ रहा है, Poonam very good, Samreen, Sandhya, oh very good, tercet is the right answer. Yes, C will be the right answer. बहुत ज्यादा यहाँ डीप में जाने की जरूरत नहीं है, मैं बोल रहा हूं कि जब मैं मैटर की क्लास पढ़ाऊंगा उसमें सब मैं बताऊंगा क्या होता है, ठीक है। Which stanza form did Shelley, ये लीजिए अभी आज ही पढ़ाया है। Which stanza form did Shelley had used in his poem Ode to the West Wind? Ode to the West Wind में शैले ने कौन सा फॉर्म यूज किया स्टैंजा का, आज ही पढ़ाया गया। अब ये तो गलत नहीं करिएगा, नहीं बहुत ज्यादा बेइज्जती खराब हो जाएगी। Thank you thank you. Which stanza form did Shelley had used in his poem Ode to the West Wind? ये क्वेश्चन गाइस नहीं गलत होना चाहिए ना, बेइज्जती खराब हो जाएगी बहुत ज्यादा। यस यस यस, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। देखिए राइमा रॉयल नहीं होगा बेटा, कट जाएगा, ठीक है। ओटेवा राइमा नहीं होगा, terza rima is the right answer, Spenserian तो हो ही नहीं सकता यार। C will be the right answer. आज सुबह ही हमने ये चीज बताई है, टेर्जा राइमा, ठीक है, ओके। अगला देखते हैं, blank verse is a poetic form written. Blank verse is a poetic form written on a blank page with blank feelings in iambic pentameter, lines rhyming with each other, in iambic pentameter, line unrhymed. ठीक है, बताइए, blank verse is a poetic form written, एक poetic form है ये, written in on a blank page with blank feelings in iambic pentameter, line rhyming. Iambic pentameter पे एक क्लास में बनाता हूँ अलग से, ये वर्ड बहुत ज़्यादा आता है एग्जाम में और कई बार हर वर्क में मैं लगभग लगभग ये बोलता ही हूँ। तो एक मात्र सात से आठ मिनट का वीडियो है, उसमें मैं सारी चीज़ें क्लियर कर दूंगा आपको। बेटा डी वाले थोड़ा सा ध्यान दें, जितने भी ये डी वाले हैं थोड़ा सा ध्यान दें बेटा, यस थोड़ा सा आप लोग ध्यान दे रहे हैं डी वाले।
समरीन प्लीज आप भी थोड़ा सा ध्यान दीजिए, बहुत बहुत गड़बड़ कर रहे हैं आप लोग। मतलब ये कैसे आप लोग गलत कर सकते हैं बताइए, फटाफट बताएं। यस मैं देख पा रहा हूं काफी बच्चे जुड़ गए। Yes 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 yes, C वाले जरा ध्यान दें। सौम्या का आंसर आ रहा है राइमिंग विद ईच अदर। बस गड़बड़ हो रहा है, बहुत ज्यादा गड़बड़ हो रहा है। Good morning, good morning. देखिए एक चीज समझ लीजिए, आपको आंसर मिल जाएगा। Poetry that has a regular rhythm, जिसमें रेगुलर रिदम होता है, but whose lines do not do not end with the same sound, same sound पे जो खत्म ना हो, तो in iambic pentameter line unrhymed is the right answer, D will be the right answer. जितने बच्चों का आंसर आ रहा है बिल्कुल सही है। लाइन के अंतिम शब्द के स्वर समान नहीं होते हैं, लाइन के अंतिम शब्द के स्वर समान नहीं होते हैं, ये चीज आप लोग ध्यान रखिएगा, ठीक है, इंपॉर्टेंट है। तो blank verse is poetry that is written in unrhymed iambic pentameter. Unrhymed iambic pentameter याद रखिएगा, इसको माइंड में सेट कर लीजिए, ठीक है। और शेक्सपियर ने अधिकतर अपने जो प्लेज लिखे हैं ब्लैंक वर्स में लिखे हैं, ठीक है। और इस पर एक क्लास में लेने जा रहा हूं, उसमें सारी चीजें अलग से मैं बता दूंगा क्या होता है। एक क्लास लेने जा रहा हूं, यस यस यस, शेक्सपियर ने अधिकतर प्लेज भी लिखे हैं, और एक क्लास में लेने जा रहा हूं, उसमें मैं बताऊंगा राइम क्या होता है, अनराइम्ड क्या होता है, जिस तरह से मैंने सोनेट पढ़ाया है, एक ही दो दिन में वो क्लास आप लोग को मिल जाएगी, ठीक है। Lyric prose piece is written by, जल्दी बताएं, अच्छा ये क्वेश्चन है आप लोगों के लिए, जल्दी आंसर दें।
हाँ तो सोचना चाहिए ना। हम लोग जब मैथ्स पढ़ते थे, मतलब हम लोग एक सर थे जब मैथ्स पढ़ाते थे तो ऐसे बोलते थे नाइन नाइन जा सेवेंटी वन होगा, हम लोग कहते थे यस सर। मतलब वो बोलते थे सेवेंटी वन होगा, हम लोग कहते थे यस सर, मतलब हमको लगता है सर बोल रहे हैं सही होगा, ठीक है। लेकिन बच्चे मैं देखता हूँ टीचर के हाव भाव पे इतना ज्यादा विश्वास करते हैं कि उनका कॉन्फिडेंस कम होने लगता है, और आप लोग का तो कम नहीं होना चाहिए यार, ठीक है। तो प्लीज ये चीजें आप लोग ध्यान रखें, ठीक है। चलिए इसका आंसर दीजिए। Lyric Proserpine is written by, yes yes मैं देख पा रहा हूं। प्रॉस्पीज है क्या, किसका वर्क है? तो देखिए मैं आप लोगों को बताना चाहता हूं, Robert Browning is the right answer. Robert Browning, the greatest death song, the greatest death songs ever written, जितने भी लिखेंगे। It is a battle song, it is a battle song and poem of victory. Yes yes, Browning का वर्क है, ब्राउनिंग। यस, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था, काफी इंपॉर्टेंट है गाइस। और अगर ये आता एग्जाम में, यस यस श्रीपाल, ये मैं बता चुका हूँ ब्लैंक वर्ड्स कितने इंट्रोड्यूस किया, आप थोड़ा लग रहा है लेट जुड़े हैं आज। Yes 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 yes, देखना चाहिए थोड़ा सा, राइट। तो Lyric Proserpine is written by Robert Browning. Yes. A long narrative in verse is called, एक लॉन्ग नैरेटिव जो होता है वर्स में उसको क्या कहते हैं? A long narrative in verse is called. ज्यादा से ज्यादा आप लोग रिवीजन कर डालिए बेटा। A long narrative in verse is called, फटाफट बताइए। बिल्कुल सही है, epic is the right answer. Yes guys, yes yes epic. Ode to Autumn is a popular ode by, ये भी मैंने पढ़ाया है आपको, अभी एक दो दिन पहले ही पढ़ाया है।
इसमें सारे ही ऑप्शन गलत हैं, टाइपिंग गलत हो गई है लग रहा है मुझे, ठीक है, इसमें सारे ही ऑप्शन गलत हैं, ठीक है, जहां तक मैं देख पा रहा हूं ये टाइपिंग मिस्टेक हुई है, ठीक है। तो होरेस, अब्राम काउले, ठीक है, पिंडा, और लास्ट में होना चाहिए था कीट्स, जॉन कीट्स। अगर मैं सारे ऑप्शन गलत लिख देता तब भी आप सही आंसर देते। इसे कहते हैं कॉन्फिडेंस, ठीक है, इसे कहते हैं सब्जेक्ट में पकड़ होना, अपना कॉन्फिडेंस होना। यही चीज आपने अभी पहले वाले क्वेश्चन में नहीं की थी। क्वेश्चन आते ही आंसर आपके माइंड में आ जाना चाहिए। ये टाइपिंग मिस्टेक है। डी में बेटा जॉन कीट्स लिखा हुआ है, कॉलिंस नहीं लिखा हुआ है। Yes yes, John Keats is the right answer. आगे बढ़े। Who said classicism is health and romanticism is disease? ओहो, किसने कहा है कि क्लासिसिज्म क्या है, वो स्वास्थ्य है, स्वस्थ है, एंड रोमांटिसिज्म बीमारी है। ओहो, कितना बुरा कमेंट लग रहा है मुझे। वर्ड्सवर्थ, गाटे, कोलरेज या बेरॉन, जल्दी बताएं, फटाफट आंसर दें, फटाफट आंसर दें। Yes yes yes, classicism is health and romanticism is disease. Poonam का आंसर आ रहा है, okay, Sapna Tomar, very good very good बच्चे, ठीक है ठीक है, बिल्कुल सही है। गाचे का ये स्टेटमेंट है। Yes yes, B will be the right answer. Goethe ने कहा है classicism is health and romanticism. ये लाइन ऐसे ही माइंड में सेट कर लो अपने बेटा। इसका एक शॉर्ट नोट का वीडियो मैं बना रहा हूं, कई सारे स्टेटमेंट ऑथर्स के, वो बहुत जल्दी आपको मिल जाएगा। Who defines romanticism as the renaissance of the wonder? Who defines romanticism as the renaissance of wonder? Theodore Watt Johnson, Keats, Wordsworth या Walter Pater? फटाफट आंसर दें। Who defines romanticism as the renaissance of the world?
अभी किसी का रिप्लाई नहीं आ रहा है। यस यस, अमरनाथ ए बता रहे हैं। बिल्कुल बेटा, थियोडर वॉट्स डंटन का ये स्टेटमेंट है, ये डिफाइन करते हैं। और यहीं पे मैं एक चीज आपसे और पूछना चाहता हूं, एक चीज पूछना चाहता हूं। एक फ्रेज है, एक फ्रेज है guys, willing suspension, willing suspension of disbelief, of of disbelief, ये किससे एसोसिएटेड है? Willing suspension of disbelief guys किससे एसोसिएटेड है ये ये जो फ्रेज है बताइए। नहीं नहीं बेटा, और उससे पहले चले जाइए शिवांगी मोहन, और उससे पहले चले जाइए, और ग्रीक, यूनान, रोमन, राइट, एरिस्टो, प्लेटो, है ना, एरिस्टोटल, प्लेटो की एज को बोलते हैं। हालांकि उसको रिवाइज किया गया, कई बार रिवाइज करने का प्रयास किया गया। Yes yes yes, A will be the right answer. अगला देखिए, एक बच्चे ने मैसेज किया था, एक बच्चे ने दो तीन बच्चों ने कि सर एक बार विलियम वर्ड्सवर्थ के जो वर्क्स हैं वो रिवाइज करा दे। मैं फिर बोल रहा हूं, जूनियर एडेड के लिए अपने माइंड में जो जो ऑथर आपके आते हैं वही इंपॉर्टेंट है। शेक्सपियर, वर्ड्सवर्थ, मिल्टन, गाल्सवर्थ तो आएंगे ही आएंगे। पीजीटी के कम से कम नाइन टू टेन ऑथर्स हैं जो बिल्कुल सेलेक्टेड हैं, जहां से क्वेश्चंस आने ही आने हैं, जिसमें पांच से छह ऑथर्स मैं आप लोग को दे चुका हूं, है ना, याद रखिएगा। जैसे मुल्क राज आनंद, जॉन कीट्स, है ना, अर्नोल्ड, हार्डी, इलियट, ये सब मैं दे चुका हूँ। पीबी शैले भी पहुंच गए हैं आज आपके पास, राइट। अब अगले जो ऑथर है या तो कमला दास होंगे या तो टेनिसन, अल्फ्रेड लॉर्ड टेनिसन सबसे बड़े ग्रेट विक्टोरियन पोइट मिलने वाले हैं। यस, हाँ, ग्रामर ज्यादा आएगी लेकिन वर्क्स भी हम लोग रिवाइज करेंगे गाइस। यस, आइए देखते हैं। तो कुछ इनके इंपॉर्टेंट वर्क हैं, जैसे एक टिंटर्न एबे इनका बड़ा ही इंपॉर्टेंट वर्क है। Last poem publish in lyrical ballad, lyrical ballad में पब्लिश होने वाला है लास्ट वर्क है Tintern Abbey guys. Last poem written in blank verse, ठीक है, the poem is written in blank verse, और लास्ट पोएम है पब्लिश हुई है लिरिकल बैलेड में गाइस, ठीक है। Poem compose July thirteen seventeen ninety eight, और जब ये फर्स्ट टाइम इन्होंने विजिट किया था टिंटर्न एबे को, उस समय नहीं लिखी थी, फर्स्ट टाइम विजिट सेवनटीन नाइंटी three में किया था, उसके बाद सेवनटीन नाइंटी एट में जब ये गए उस समय ये वर्क लिखा गया। और मैं बताना चाहता हूं, इसके टाइटल को जो आप देखेंगे तो उसमें लिखा है रिविजिटेड। क्या लिखा है? रिविजिटेड, ठीक है, याद रखिएगा। केवल इंपॉर्टेंट पढ़ना है बेटा, बहुत डीपली नहीं पढ़ना है वाशल्य शर्मा, बहुत डीपली नहीं आना है। बहुत बड़ी गलती और मूर्खता करेंगे जूनियर एडेड वाले बच्चे अगर बहुत गहराई से पढ़ रहे हैं। बहुत गहराई पढ़ना हो तो आप द्रोणा बैच में पढ़ सकते हैं, ठीक है। William Wordsworth visited Tintern Abbey in seventeen ninety three, seventeen ninety eight और eighteen forty one, three time. Tintern Abbey title, lines written a few miles above Tintern Abbey on revisiting the banks of the Wye River during a tour July thirteen seventeen ninety eight को। ये इसका पूरा टाइटल है, कई बार एग्जाम में टाइटल पूछा जाता है, कई बार गाइस एग्जाम में टाइटल आता है। The speaker of Tintern Abbey the poet William Wordsworth himself, खुद पोइट विलियम वर्ड्सवर्थ है। टेल्स how nature influenced him, वो बताते हैं कि कैसे ने नेचर ने उनको प्रभावित किया। The poem is divided into three parts, scene setting है, एक्सपीरियंस ऑफ the landscape है, address to the silent listener. और तीसरे पार्ट में वो एड्रेस करते हैं साइलेंट लिसनर को। साइलेंट लिसनर कोई और नहीं, उनकी सिस्टर डोरोथी हैं, उनसे बहुत ही क्लोज थे। और throughout the poem Dorothy is referred as a friend, और पूरी पोएम एक फ्रेंड के रूप में उन्होंने रेफर किया है उनको, ठीक है, बिल्कुल। इसके बाद देखिए immortality ode, very very important. और याद करिए शैले का कौन सा वर्क इमोर्टैलिटी ओड से प्रभावित है, अभी आज सुबह बताया है हमने, ठीक है, ये चीजें आप लोग ध्यान रखें। Full title, ode on intimation of immortality from recollection of early childhood. The poem was completed in two parts, composed eighteen hundred two, four stanzas and eighteen hundred three, seven stanzas. Total eleven stanzas. कितने stanzas है? Total eleven stanzas. Written in Pindaric ode form. किसमें लिखा गया है? Pindaric ode form में लिखा गया है। Inspired by von के the retreat से ये वर्क इंस्पायर है गाइस। और बेटा बारिश इतनी ज्यादा हो रही है कि लग रहा है बाढ़ आ जाएगी अब, बिल्कुल। The prelude आप देख सकते हैं, ओके ओके, प्रिल्यूड इनका एक बड़ा ही ऑटोबायोग्राफिकल वर्क है, बड़ा ही इंपॉर्टेंट और मास्टरपीस ये वर्क इनका माना जाता है, ठीक है। रिटर्न इन ब्लैंक वर्ड, देखिए ब्लैंक वर्ड कितनी जगह आ रहा है, पता होना चाहिए। He never get he never gave it a title, he called it the poem to Coleridge. इन्होंने कभी इसको कोई टाइटल नहीं दिया, वो इसको पोएम टू कॉलरिज कहते थे। एक्चुअली में वर्ड्सवर्थ एक बड़ा ही एपिक वर्क लिखना चाहते थे रेक्ल्यूज, वो कभी लाइफ में वो कंप्लीट नहीं कर पाए। उसी का फर्स्ट पार्ट प्रिल्यूड कहलाया और सेकंड पार्ट the excursion, याद रखिएगा the excursion guys, ये चीजें इंपॉर्टेंट।
Dorothy Wordsworth name it Growth of a Poet's Mind. Dorothy Wordsworth ने इसको क्या नाम दिया? Growth of a Poet's Mind. कुछ लोग कहते हैं कि ये सैमू एस टी कॉलरिज ने कहा था, लेकिन ये डोरोथी वर्ड्सवर्थ ने कहा। eighteen fifty it final name, इसको जो फाइनल नाम दिया इनकी वाइफ मैरी हचिनसन ने दिया, मैरी हचिनसन वर्ड्सवर्थ। इसको the prelude जो कहा इनकी wife, dedicated to S T Coleridge. ये वर्क किसको डेडिकेटेड है? एस टी कॉलरिज को, right. Published in eighteen fifty, posthumously published हुआ था ये work. Wordsworth started writing in seventeen ninety nine. The Prelude was completed in eighteen hundred five, जिसमें थर्टीन बुक्स थी। The Prelude was finally published in eighteen fifty, उस समय उसमें फोर्टीन बुक्स थी गाइस, उस समय उसमें फोर्टीन बुक्स थी। The Prelude is known his magnum opus work. ओहो, मैग्नम ओपस, मैग्नम ओपस आपने अगर किसी को नाम दे दिया तो बहुत ही बड़ा ये नाम हो गया। Coleridge wrote in response of Prelude to William Wordsworth, ठीक है। Coleridge wrote a poem in response of Prelude to William Wordsworth, ठीक है। कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं। Prelude written in Miltonic blank verse guys, eighteen hundred five जो वर्जन था थर्टीन बुक्स थी, एटीन फिफ्टी वर्जन में फोर्टीन बुक्स थी। ये सारी चीजें आप याद रखिएगा, ठीक है। यस गाइस, ये छोटी छोटी चीजें हैं, आप लोग याद रखें, ये आपको हेल्प करेंगे, बहुत ज्यादा हेल्प करेंगे। Is that clear? Yes yes. Magnum opus बताइए। एक बच्चे का कमेंट आया है कि सर मैग्नम ओपस क्या है, तो मैग्नम ओपस क्या है बताइए भाई। मैग्नम ओपस का मतलब क्या होता है? मैग्नम ओपस का मतलब होता है, शुद्ध हिंदी में बता रहे हैं, कोई राइटर या ऑथर का कोई ऐसा वर्क जो माना जाता है कि उसकी सबसे सर्वोत्तम रचना है। जैसे अभी एक सीरीज चल रही है अकबर बाबर, वो कौन सी चल रही है, अभी सीरीज आई है डिज्नी हॉट स्टार पे एक सीरीज चल रही है अकबर बाबर जो भी है उसमें, है ना, उसमें रंग दे बसंती वाले हीरो ने किया है रोल। तो उसको कहा जा रहा है कि उसका मैग्नम ओपस मूवी है वो उसकी, राइट। तो ये एक लैटिन वर्ड है, ठीक है, जिसका मतलब होता है महान कृति। क्या मतलब होता है? महान कृति, शुद्ध हिंदी में समझ लो। तो अगर तुम्हें हम महान टीचर लगते हैं तो तुम बोल सकते हैं <laughs> ठीक है। तो मैग्नम ओपस का मतलब होता है यस यस एन आर्टिस्ट और राइटर्स मोस्ट इंपॉर्टेंट और best work. It is a Latin phrase that literally means great work. ये एक लैटिन वर्ड है जिसका मतलब होता है ग्रेट वर्क गाइस।
तो बिल्कुल भी परेशान होने की जरूरत आप लोगों को नहीं है। क्लियर है गाइस? मैग्नम ओपस वाले बच्चे क्लियर है कि नहीं क्लियर है बताइए पहले। नहीं नहीं बताइए तब हम आगे बढ़ेंगे। एक मिनट बच्चों, मैं आप लोग को व्हाट्सएप कर रहा हूँ, जा क्यों नहीं रहे। चलिए मैंने स्टेटस पे लगा दिया, आप लोग देख लीजिएगा। एक मिनट बच्चों, एक मिनट, एक मिनट रुक जाइए बस जरा, एक सेकंड का जरा मुझे समय दे दीजिए आप लोग, मैं आप लोग को भेज देता हूँ, कुछ इंपॉर्टेंट है। एक मिनट, ठीक है, जस्ट अ मिनट बेटा। चलिए मैंने स्टेटस पे लगा दिया है, आप लोग देख सकते हैं, ठीक है, अभी कोई दिक्कत नहीं होने वाली है, ठीक है गाइस। हाँ बेटा माला मिश्रा चल रहा है, चौदह सितंबर से junior aided T G T P G T के लिए बैच हमारा चल रहा है। आज भी क्लास है, कल भी हुई थी, परसों भी हुई थी, राइट, आज भी क्लास है इसमें। देखिए बेटा व्हाट्सएप पे देखिए, बिल्कुल। चलिए ठीक है, तो ये चीजें आप लोग याद रखें। आगे देखते हैं, टू मिल्टन एक बड़ा ही इनका इंपॉर्टेंट वर्क रहा है, टू मिल्टन गाइस।
Yes yes, to Milton बड़ा ही इंपॉर्टेंट वर्क रहा है, और to Milton sub title London eighteen hundred two. The sonnet is tribute to Milton. Milton को डेडिकेटेड है, मिल्टन को श्रद्धांजलि देते हुए वर्ड्सवर्थ कहते हैं कि अरे मिल्टन, तुम्हें इस समय होना चाहिए था, इंग्लैंड को तुम्हारी जरूरत है। वर्ड्सवर्थ के समय में मोरालिटी का बहुत ज्यादा पतन हो गया था और वो मिल्टन को याद करते हैं। मिल्टन के समय में इतना नहीं था, मिल्टन को याद करते हुए, मिल्टन को बहुत ज्यादा मानते थे, मिल्टन को याद करते हुए उन्होंने ये वर्क लिखा। एक एक लाइन मैंने एक्सप्लेन की है गाइस, आप जाके देख सकते हैं, एक एक लाइन मैंने एक्सप्लेन की है। Written in eighteen hundred two, tribute to Milton. First it was published under the title To London eighteen hundred two, but Wordsworth changed its title to Milton. ठीक है, वर्ड्सवर्थ ने इसका टाइटल चेंज करके टू मिल्टन कर दिया था। ठीक है, माइकल बड़ा ही इंपॉर्टेंट वर्क है, एक पेस्टोरल नैरेटिव पोएम है ये। Michael is an old shepherd. The poem Michael was written in eighteen hundred at Grasmere and published in the second edition of Lyrical Ballad. Second edition Lyrical Ballad में पब्लिश हुआ था। Yes, Wordsworth describe the poem as pastoral. ठीक है, yes yes yes. Luke was his son, Luke उसके बेटे का नाम था। इसके बाद देखें the Solitary Reaper, very very important, इसकी भी एक एक लाइन मैंने एक्सप्लेन की है। The Solitary Reaper is one of the best known lyric of William Wordsworth, published in eighteen hundred seven, poems in two volumes में guys. He wrote it during the Scotland visit in September eighteen hundred three. इसके बाद the rainbow देख सकते हैं, लिरिक है, compose eighteen hundred two. French Revolution compose eighteen hundred four, publish eighteen hundred nine, parts of the prelude था। Ode to Duty, Stern Daughter, इन्होंने इसमें ऑथर ने ड्यूटी को stern daughter of the voice of God कहा है। Author calls duty, author duty को क्या कहते हैं? स्टर्न डॉटर, कठोर daughter of the voice of आवाज है ईश्वर की। ठीक है, इसके बाद series of five Lucy poems आती हैं, ये भी इंपॉर्टेंट है, right. Strange fit the passion I have I known, she dwelt among the untrodden ways, I travelled among unknown men. Three years she grew in sun and sower, a slumber did my spirit seal. ये सारे इंपॉर्टेंट है, ठीक है, सारी चीजें आप लोग ध्यान रखिएगा गाइस। ठीक है, ये लूसी, इसमें लूसी ग्रे नहीं है, हालांकि उसका टाइटल लूसी है, बट वो लूसी पोएम्स की जो सीरीज है उसमें नहीं आता है बेटा, ये क्वेश्चन अलग से पूछा जाता है। The daffodils आप देख सकते हैं, it's another title, I wandered lonely as a cloud, I wandered lonely as a cloud इसका टाइटल है, ऑल्सो ओपनिंग लाइन, और ये ओपनिंग लाइन भी है। It was first published in eighteen hundred seven in poems in two volumes. Revised version was published in eighteen hundred five, fifteen guys.
The poem was inspired by an event on fifteenth April eighteen hundred two in which Wordsworth and his sister Dorothy came across एक लॉन्ग बेल्ट देखते हैं डैफोडिल्स की, और उसी से वो लिखते हैं लेक डिस्ट्रिक्ट में। ये डैफोडिल्स के फ्लावर हैं, देखिए कितने अच्छे लग रहे हैं देखने में। मैं भी कितना अच्छा लग रहा हूँ, फ्लावर के नीचे बैठा हूँ, लग रहा किसी खेत में बैठ के पढ़ा रहे हैं आपको। पानी बहुत ज्यादा बरस रहा है बेटा, मैं आप लोगों को क्या बताऊं, हमारे घर में घुस गया पानी, है ना। <laughs> वर्ड्सवर्थ वर्ड्सवर्थ का नेचर कुछ ज्यादा ही आज मेहरबान है पूरी दुनिया पे, है ना। आज मैं नेचर से बातें कर रहा हूँ कि रुक जाओ रुक जाओ रुक जाओ, लेकिन नेचर कह रहा है कि नहीं रुकेंगे। आज मुझे क्लाउड वाली फीलिंग आ रही है, जो the cloud है उसमें पावर ऑफ क्लाउड दिखाया गया है, है ना। शैले का वर्क है पावर ऑफ क्लाउड ना, जो क्लाउड उसी की पावर दिखाई जा रही है कि I can change, है ना, मैं बदल सकता हूँ बट I can't die, लेकिन मैं मर नहीं सकता हूँ, है ना। आपका घर भी अगल बगल नहीं है ना, आप ही लोग क्या आते, कुछ चाय पकौड़ी नाश्ता होता आपके यहाँ बैठ के। The world is too much with us, ये एक ऐसा वर्क है पूरी तरह से हिला के रख दिया वर्ड्सवर्थ ने लोगों को कि लोग कितना ज्यादा मेटलिस्टिक लाइफ में डूबे हुए हैं, नेचर से कितना ज्यादा दूर हो गए हैं। और यहीं पे मैं बताऊं कि पहले जो सोनेट थी, पहले लव, सोनेट को लव के लिए ही जाना जाता था पहले, लेकिन जब मिल्टन आया और मिल्टन ने लाइफ और डेथ पर सोनेट लिखना स्टार्ट की और उससे प्रभावित हुए वर्ड्सवर्थ, तो आप देख सकते हैं बड़ा अच्छा एग्जाम्पल है कि यहाँ देखिए कोई प्यार मोहब्बत की बात नहीं है, ठीक है। ये चीज याद रखिए, पेट्रार्कन सोनेट है। She was a phantom of delight, बड़ा इंपॉर्टेंट वर्क है, upon Mary Hutchinson. Yes. Fauzia Akhtar हमें पर्सनल मैसेज करें, आप लोग भूल जाते हैं, कई बार हमने कहा है यहाँ मैसेज मत किया करिए आप लोग। अभी क्लास ले रहे हैं, अभी क्लास के बाद ही तो कर पाएंगे बेटा। Lucy Gray, Lucy Gray is a ballad written by William Wordsworth seventeen ninety-nine. It is a published in his lyrical ballads, guys. It describes the death of a young girl named Lucy Gray who went out one evening into a storm. ठीक है। Lucy Gray is generally not included with Wordsworth Lucy poem. जो वर्ड्सवर्थ की लूसी सीरीज थी उसमें लूसी ग्रे को इंक्लूड नहीं किया था। इवन दो हालांकि it is a poem that mention a character named Lucy, हालांकि इसमें जो पोएम है उसमें कैरेक्टर उसका नाम लूसी ही है, लूसी से इंडिकेट किया गया है। अरे फरहीन रिजवी हुई है, तुम लोग तो एकदम यार परेशान कर देते हो। मैसेज पे बात करो, हम कहीं बैठे कहीं कोई मैसेज नहीं करने लगोगे। It is not my channel बेटा, ब्लॉक हो जाएंगे आप लोग, मुझे बहुत दुख होगा कि आप लोग ब्लॉक हो जाएंगे, यहाँ क्लास नहीं देख पाएंगे। प्लीज यार, I request you.
Sachin, बिल्कुल Sachin. Stanza Fits and Passion Have I Known, बड़ा ही इंपॉर्टेंट work. It is a seven stanza poem ballad by Wordsworth. It was composed during a sojourn in Germany in seventeen ninety-eight. The poem was first published in second edition of Lyrical Ballad, guys. ठीक है। The poem describes the poet's trip to his beloved Lucy Cottage. The poem is written in iambic pentameter and iambic trimeter, guys. ठीक है, चलिए, okay okay, yes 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 yes, ठीक है। चलिए गाइज अभी इतना ही रखते हैं, फिर हम लोग मिलेंगे अभी साढ़े बारह बजे स्पेशल क्लास भी है, साढ़े बारह बजे आप लोग स्पेशल क्लास में जुड़िएगा। Thank you.